नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi सेविका का poshan tracker ऐप की एक नई वीडियो में। तो चलिए poshan tracker ऐप में फिर से एक नई अपडेट आई है, जो अपडेट है आपका 16.1। तो इस 16.1 में आप लोगों के लिए खास अपडेट क्या है, चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे poshan tracker ऐप को अपडेट करेंगे। अपडेट कैसे करना है, आप लोगों को प्ले स्टोर में आ जाना है और यहाँ पे सर्च करना है poshan tracker. Poshan tracker लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग यहाँ से सिंपली इसको अपडेट कर लीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये 10 अक्टूबर 2022 को अपडेट आई है, यानी कल अपडेट आई थी। और यहाँ पे हम एरो पे क्लिक करेंगे तो आप जैसे ही एरो वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख पाएंगे कि सिर्फ आप लोगों को एक ही अपडेट देखने को मिलेगा। लेकिन इस एक अपडेट में आप लोगों के poshan tracker ऐप में जो तीन कैटेगरी है, जैसे कि बच्चों की कैटेगरी, धात्री माताओं की कैटेगरी और जो गर्भवती माताओं की कैटेगरी है, इन तीनों में अपडेट आई है। तो यहाँ से आप लोग ध्यान से समझिएगा कि क्या अपडेट आई है। लिखा गया है update restriction for date of birth for children, यानी कि जो बच्चों का डेट ऑफ बर्थ होता है जो डालते हैं उसमें यहाँ पे अपडेट आई है। LMP यानी कि pregnant women और डेट ऑफ डिलीवरी यानी जो lactating mother होती है उनमें जो डेट ऑफ डिलीवरी का डेट डालते हैं उसमें ये अपडेट आई है और ये प्रतिबंध लगाया गया है। चलिए हम आप लोगों को poshan tracker ऐप पे चल के दिखाते हैं कि क्या इसमें प्रतिबंध लगाया गया है। आप लोग आएंगे यहाँ पे देखेंगे कि ये जो वर्जन है आप लोगों का 16.1 वर्जन आ चुका है। तो चलिए हम लोग poshan tracker ऐप को अपडेट कर लेते हैं। यहाँ से बैक आएंगे, बैक आने के बाद यहाँ पे हम लोग सिंपली अपडेट वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही यहाँ पे अपडेट वाले पे क्लिक करेंगे ये अपडेट होने लगेगा। आप लोग भी अपडेट कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर ऑल का नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे हमारा poshan tracker ऐप जो है वो अपडेट हो चुका है। यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे अपडेट होके आ चुका। अब हम लोग सिंपली इसको ओपन कर लेते हैं। तो अपडेट करने के बाद यहाँ पे हम चलेंगे जो लाभार्थियों वाली कैटेगरी है इसमें हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे आपको पांच कैटेगरी दिखाई दे रही होगी, जैसे कि एक गर्भवती महिला, एक धात्री महिला और तीन बच्चों की कैटेगरी। तो इन तीनों बच्चों की कैटेगरी और धात्री गर्भवती महिलाओं में क्या बदलाव हुआ है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे सबसे पहले गर्भवती महिला वाली कैटेगरी पे और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ प्रोफाइल अपडेट में आ जाएंगे। प्रोफाइल अपडेट में आने के बाद यहाँ पे सिंपली हम लोग जो new registration करते समय जो गर्भवती महिला का LMP date है यानी लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड, उसको हम लोग यहाँ पे डालते हैं। तो अब आप लोग देख पाएंगे कि इस अपडेट के आने के बाद यहाँ पे अब आप लोग इसमें कोई भी बदलाव नहीं कर पाएंगे। यानी कि एक बार अगर आपने यहाँ पे जो LMP date डाल दिया उसके बाद आप लोग यहाँ पे चाहेंगे कि इसको हम लोग बदल दें तो अब ऐसा नहीं है, इस पर अब प्रतिबंध लगा दिया गया है।
तो अब आप लोग जब भी कोई new registration करेंगे तो जो गर्भवती महिला का LMP date होता है उसको आप लोग ध्यान से यहाँ पे भरिएगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख पाए कि यहाँ पे ये बदलाव किया गया है और प्रतिबंध लगा दिया गया है। ऐसे ही जो धात्री माता है, इस धात्री माता में भी आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद किसी भी एक लाभार्थी के थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट में आ जाएंगे और यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे भी आप लोग एक ऑप्शन देख पाएंगे जो डिलीवरी की तारीख का ऑप्शन है, यहाँ पे इस पे भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। जैसे कि डिलीवरी की तारीख जो आप लोग डालते हैं वो अगर आप लोग सही नहीं डालते हैं तो फिर आप लोग वहाँ पे बाद में चेंज नहीं कर पाएंगे। इसलिए आप लोग जब भी ये सभी चीज़ें करें तो आप लोग ध्यान से इसको भरें ताकि आप लोगों को आगे चल के कोई प्रॉब्लम नहीं हो। यहाँ पे जो कैलेंडर वाला ऑप्शन है इस पे आप लोग क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन नहीं खुलेगा, यानी कि इस अपडेट के बाद इस पे भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि जो बच्चों वाली कैटेगरी है, जैसे कि जीरो से लेकर छः महीने वाले या छः माह से तीन वर्ष वाले या तीन से छः वर्ष वाले जितने भी बच्चों की कैटेगरी है, यहाँ पे जो हम लोग डेट ऑफ बर्थ डालते हैं उस डेट ऑफ बर्थ में भी यहाँ पे प्रतिबंध लगा दिया गया है। चलिए एक लाभार्थी के प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक करके दिखा देते हैं। थ्री डॉट वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कि जो बच्चों की जन्म तिथि है यानी कि डेट ऑफ बर्थ का जो ऑप्शन है इस पर भी आप लोग देख पाएंगे, इस ऑप्शन को भी बंद कर दिया गया है। यानी कहने का मतलब है कि जितने भी बच्चे हैं या गर्भवती महिला का जो LMP date है या धात्री माता का जो डेट ऑफ डिलीवरी का डेट है उसमें आप लोग अब सोलह पॉइंट वन के बाद बदलाव नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रकार से आप लोग देख पाएंगे कि सोलह पॉइंट वन में ये तीन खास अपडेट आप लोगों के लिए आए थे। तो अब आप लोगों को आगे ध्यान से काम करना होगा, जो भी आप लोग इसमें एंट्री करेंगे उसको सही से करेंगे ताकि आगे चल के आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।